हे कंप्यूटर एक्सपर्ट्स, अगर आपके स्टार्ट मेन्यू, सर्च बार या फिर Taskbar अगर वो कुछ ना कुछ प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है आपके लिए, कोई ना कहीं वो फ्रीज हो रहा है, अटक रहा है, नॉट रिस्पॉन्डिंग आ रहा है, कुछ अननोइंगली कुछ अलग ही बिहेव कर रहा है, तो ये वीडियो आपके लिए ढेरों सॉल्यूशंस लेके आई है। तो बस इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। अगर आप हमेशा टेक में कुछ ना कुछ नए सीखते रहना चाहते हो तो चूक मत जाना Techhub के नए अपडेट्स को। अभी के लिए दोस्तों मेरा नाम Yogendra Choudhary, आप है Techhub पे, चलिए लेट्स गो। तो दोस्तों अब हम आ गए कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर। हम स्टेप बाय स्टेप सारे सॉल्यूशंस आपको बताएंगे। सबसे पहले सॉल्यूशन के अंदर आपको प्रेस करना है कंट्रोल अल्ट और डिलीट, तीनों एक साथ जैसे आप प्रेस करोगे आपके सामने एक Task Manager ओपन हो जाएगा। इसको बस आपको बड़ा करके आपको यहाँ पर थोड़ा सा स्क्रॉल करके आपको यहाँ पे Windows Explorer यहाँ पे ढूंढना है कि आपको राइट क्लिक करके Restart कर लेना है। फिर आपको जो स्क्रीन होगी एक बार फ्लश मारेगी फिर सोल्यूशन हो जाएगा, और अगर नहीं होती है चलो नेक्स्ट स्टेप के अंदर। सेकंड पॉइंट के अंदर दोस्तों आपको थोड़ा सा नोट करना है कि ये जो प्रॉब्लम आने से पहले आपने कोई अपडेट या फिर कोई ड्राइवर या फिर कोई सॉफ्टवेयर इंस्टॉल किया था तो तुरंत उसे अनइंस्टॉल कर लेना है। अगर ऐसा कुछ ना करते हुए भी अगर आपकी प्रॉब्लम आ रही है तो जो Windows को उसको अपडेट कर देना है लेटेस्ट वर्जन में। थर्ड वाले स्टेप के अंदर हम पता लगाएंगे कि Windows की कौन सी फाइल करप्ट है और उसको कैसे रिपेयर करें। पता लगाने के लिए आपको स्टार्ट बटन के ऊपर जाके आपको सर्च करना है सीएमडी और फिर उसे रन एज एडमिनिस्ट्रेटर कर देना है। उसके बाद आपको एक कमांड टाइप करना है S F C slash scan now. Scan होने के बाद अगर आपको कोई एरर देता है तो आपको इसके बाद अगला कमांड रन करना है D I S M slash online slash clean up image slash scan health. इसके बाद ये आपके हेल्थ को स्कैन कर लेगा और उसके बाद उसको रिपेयर करने के लिए आपको यही कमांड वापस से टाइप करना है D I S M slash online slash clean up image slash restore health. जैसे एंटर मारोगे आपकी प्रॉब्लम का सोल्यूशन पूरा स्कैन होकर ये प्रॉब्लम सॉल्व कर देगा। और अगर आपके ये जो दो कमांड अगर आपको चलने में कोई ना कोई एरर आ जाती है तो सिंपली दोस्तों सीएमडी की जगह आप यहाँ पे पावरशेल का भी यूज आप ले सकते हो। फोर्थ पॉइंट के अंदर स्टार्ट मेनू, सर्च बार या फिर Taskbar जो है अगर वो फ्रोज हो गया है या फिर नॉट रिस्पॉन्डिंग आ रहा है, सिंपली आपको सीएमडी खोलना है। वहां पे आपको कमांड टाइप करना है get A P P X package minus all users for each add package add A P P X package disable development mode register install location A P P X manifest and ये जो पूरा कमांड आपको जो दिख रहा है इसको पूरा आपको कॉपी पेस्ट करके यहाँ पे एंटर मार लेना है, या फिर सिंपली आप इसको देख के आप यहाँ पे लिख के एंटर मार देना है। जो प्रॉब्लमेटिक जो चीज है उसको यहाँ पे पैकेज Windows खुद उड़ा के एक नई इंस्टॉल कर देगा, जो कि हो सकता है आपके प्रॉब्लम को सोल्यूशन कर दे। लास्ट वाला तरीका तो रामबाण है दोस्तों। इस वाले तरीके से दोस्तों आपको काफी हद तक आपका सोल्यूशन हो जाना चाहिए। कंट्रोल शिफ्ट और एस्केप दबाना है, फिर बाद में उसके अंदर आपको टाइप करना है Registry. यहाँ पे आप ओपन कर दोगे आपके सामने Registry एडिटर यहाँ पे ओपन हो जाएगा। जो लोकेशन आपको स्क्रीन पे दिख रही है सिंपली उसके अंदर आ जाना है। हम जाते हैं एच के करंट यूजर, उसके बाद सॉफ्टवेयर के अंदर, फिर माइक्रोसॉफ्ट के अंदर, फिर Windows के अंदर, फिर करंट वर्जन के अंदर, फिर explorer एडवांस, फिर राइट साइड के अंदर आपको एक दिखेगा एक ऑप्शन Taskbar एचडी। अगर आपके ये दिख रहा है, हो सकता है आपके नहीं भी दिखे दोस्तों, अगर आपके दिख रहा है तो सिंपली आपको इसको डबल क्लिक करके अगर वो जीरो वहाँ पे वैल्यू हो तो इसको वन करके अप्लाई करके ओके कर देना है।
आपको प्रेस करना है विंडो प्लस आर और यहाँ पे आप percentage local app data percentage, इसके अंदर जैसे आप एंटर मारोगे आपको एक फाइल दिखेगी आइकन कैश डॉट डी बी। इस वाली फाइल को आपको सिंपली डिलीट कर देना है। उसके बाद आपको कंप्यूटर को करना होगा रीस्टार्ट और आपका जो प्रॉब्लम का सोल्यूशन हो जाएगा। इस वाले तरीके के अंदर आपको सिंपली अपने कंप्यूटर को रीसेट कर लेना है, या फिर इससे और एडवांस तरीका जानो तो आप सिंपली अपने कंप्यूटर को डाटा कॉपी करके अपने सी ड्राइव को फॉर्मेट कर दीजिए, आपको प्रॉब्लम का सोल्यूशन हो जाएगा। दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक तो कर ही देना। अगर आपके दिमाग में कोई भी सवाल आ रहा है, कोई भी डाउट आ रहा है तो कमेंट जरूर करना। एडवाइस हम आपकी जरूर एक्सेप्ट करेंगे, आपकी प्रॉब्लम का जरूर सोल्यूशन करेंगे। अगर वीडियो को यहाँ तक देखिए तो सब्सक्राइब और नोटिफिकेशन बेल को ऑन जरूर कर देना। अभी के लिए बाय बाय, मिलते हैं अगली वीडियो में।